नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube channel Creative Kisan में। आज हम इस वीडियो में एक एकड़ नींबू की खेती का संपूर्ण विश्लेषण इन पांच पॉइंट्स के आधार पर करेंगे। नंबर वन लागत, नंबर टू उत्पादन, नंबर थ्री समय, नंबर फोर आमदनी, नंबर फाइव प्रॉफिट कितना हुआ और प्रॉफिट परसेंटेज क्या रहा। अगर आपको हमारे द्वारा फसल के विश्लेषण की सीरीज वाले वीडियो अच्छे लगते हैं तो वीडियो को लाइक करें और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब अवश्य करें। तो बिना अधिक समय नष्ट किए एक एकड़ नींबू की खेती का संपूर्ण विश्लेषण शुरू करते हैं। नींबू की खेती संपूर्ण भारत के किसान भाई सफलतापूर्वक करते हैं। इसकी खेती हर तरह की मिट्टी में हो सकती है, लेकिन अगर आपके खेत की मिट्टी बलुई और दोमट है तो यह आपके उत्पादन को भी इंक्रीज करेगा और आपके पौधे की ग्रोथ भी अच्छी होगी। अगर आपके खेत की मिट्टी पथरीली है तो यहाँ पर आपके उत्पादन में कमी होगी और आपके पौधों की ग्रोथ नहीं होगी। तो अगर आपके खेत की मिट्टी पथरीली है तो आप नींबू की खेती ना करें। आते हैं हमारे पहले पॉइंट लागत पर। एक एकड़ नींबू की खेती में कितनी लागत आती है? नींबू के पौधे से अच्छा उत्पादन ज़्यादा सालों तक लेने के लिए हमें बीजू नींबू के पौधे का ही पौधारोपण खेत में करना चाहिए। बीजू नींबू जो नींबू का पौधा नींबू के बीज से तैयार किया गया हो उसे बीजू नींबू कहते हैं। चूंकि नींबू का पौधा बड़ा होकर काफ़ी ज़्यादा फैलता है, इसलिए आप अठारह बाई अठारह फीट पर ही नींबू का पौधारोपण करें, यानी कि रो से रो की दूरी अठारह फीट और पौधे से पौधे की दूरी भी अठारह फीट लें। आप पंद्रह बाई पंद्रह फीट की डिस्टेंस से कम पर पौधारोपण ना करें। बहुत से नर्सरी वाले दस बाय दस फीट की डिस्टेंस पर पौधारोपण करने का बोलते हैं। इसमें नर्सरी वालों का तो फायदा है लेकिन आपका नुकसान है। वो इस तरह से क्योंकि अठारह बाई अठारह फीट पर एक एकड़ में पौधे लगेंगे एक सौ चौंतीस और दस बाय दस फीट पर एक एकड़ में पौधे लगेंगे चार सौ चौंतीस। तो यहाँ पर नर्सरी वाले का फायदा हो जाएगा और चूंकि आपका पौधा बड़ा होकर काफ़ी ज़्यादा फैलेगा तो कुछ सालों में ही नींबू के दो पौधे आपस में टकराने लगेंगे। इसमें हमें हार्वेस्टिंग में भी दिक्कत होगी और हमारे पौधे की ब्रांच भी टूटकर गिरने लगेगी। इसलिए आप अठारह बाई अठारह फीट या फिर पंद्रह बाई पंद्रह फीट से कम पर नींबू के पौधे का पौधारोपण ना करें। अठारह बाई अठारह फीट पर पौधारोपण करने पर एक सौ चौंतीस पौधे लगेंगे। एक पौधे का मूल्य पच्चीस रुपये है। इस तरह एक एकड़ के लिए पौधारोपण का खर्च आएगा तीन हजार तीन सौ पचास रुपये। खेत की तैयारी का खर्च आएगा पच्चीस सौ रुपये। नींबू के पौधों का पौधारोपण करने के लिए गड्ढे खोदने और भरने का खर्च आएगा चार हजार रुपये। देसी गोबर की खाद का खर्च आएगा पाँच हजार रुपये। रासायनिक खाद, उर्वरक और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स का खर्च आएगा साढ़े चार हजार रुपये। इस तरह इन सब खर्च को जोड़कर एक एकड़ नींबू की खेती की पहले साल की हमारी लागत आएगी उन्नीस हजार तीन सौ पचास रुपये। हमारा दूसरे और तीसरे साल देसी गोबर की खाद का खर्च आएगा दस हजार रुपये। रासायनिक खाद, उर्वरक और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स का खर्च आएगा चौदह हजार रुपये। इसमें जो हमारे पौधे पर रोग लगते हैं जैसे कि पत्ती का पीला पड़ना और लीफ माइनर के लिए हमें स्प्रे करना पड़ता है, उसका खर्च भी इंक्लूड है। इस तरह दूसरे और तीसरे साल की हमारी नींबू की खेती की लागत आएगी चौबीस हजार रुपये। हमारा चौथे साल देसी व रासायनिक खाद, उर्वरक और माइक्रोन्यूट्रिएंट का खर्च आएगा बारह हजार रुपये तथा हार्वेस्टिंग का खर्च आएगा चार हजार रुपये। इस तरह चौथे साल नींबू की खेती की लागत आएगी सोलह हजार रुपये। पांचवें साल से जब तक हमारा नींबू का पौधा उत्पादन देगा तब तक हर साल हमारी लागत सोलह हजार रुपये आएगी। इस तरह पहले तीन साल में हमारी नींबू की एक एकड़ खेती की लागत आएगी तिरालीस हजार तीन सौ पचास रुपये व चौथे और पांचवें साल की हमारी लागत आएगी बत्तीस हजार रुपये। लागत के बाद आते हैं हमारे दूसरे पॉइंट उत्पादन पर। नींबू का पौधा पहले तीन सालों तक हमें कोई उत्पादन नहीं देगा। हाँ, उसमें थोड़ी बहुत फ्लावरिंग जरूर होगी, लेकिन आप उससे उत्पादन ना लें। फिर हमें नींबू के पौधे से चौथे साल से उत्पादन मिलना शुरू होता है। चौथे साल एक नींबू के पौधे से मिनिमम पच्चीस के जी और मैक्सिमम चालीस के जी तक उत्पादन मिलता है। हमने एक एकड़ में एक सौ चौंतीस पौधे लगाए थे। कुछ पौधे हमारे क्षतिग्रस्त होते ही हैं, तो हम स्वस्थ पौधों की संख्या लेते हैं एक सौ दस। इस तरह चौथे साल हमारी एक एकड़ नींबू की खेती से उत्पादन मिला सत्ताईस क्विंटल। पांचवें साल से हमें नींबू के पौधे से ज़्यादा उत्पादन मिलेगा और नींबू के एक पौधे से मिनिमम सत्तर के जी और मैक्सिमम सौ के जी तक उत्पादन मिलता है। हम मिनिमम सत्तर के जी लेते। इस तरह एक एकड़ नींबू की खेती से पांचवें साल हमारा उत्पादन हुआ सतहत्तर क्विंटल। अब यह उत्पादन हमारा छठवें साल भी उतना ही रहेगा और आने वाले बीस सालों तक हमें एक एकड़ नींबू की खेती से हर साल सतहत्तर क्विंटल के आसपास उत्पादन मिलेगा। छठवें साल से बारहवें साल तक हमारा उत्पादन सतहत्तर क्विंटल से भी ज़्यादा रहेगा या अस्सी क्विंटल से लेकर नब्बे क्विंटल तक रहेगा। फिर हमारा उत्पादन बारहवें साल से पंद्रहवें साल तक थोड़ा सा कम होगा और हमें सत्तर क्विंटल के आसपास उत्पादन मिलेगा। इसके बाद में आपके पौधे की कंडीशन कैसी है, उसका रखरखाव कैसा है, इसके ऊपर हमारा उत्पादन डिपेंड करेगा। लागत के बाद आते हैं हमारे तीसरे पॉइंट समय पर। nimbu ki kheti की समय साइकिल कितनी है? नींबू की बुआई का सही समय जुलाई, अगस्त और सितंबर महीना है। चौथे साल से हमें हार्वेस्टिंग मिलना शुरू हो जाती है, जो कि मिनिमम पच्चीस से तीस सालों तक मिलती है। यानी कि एक एकड़ बीजू नींबू पौधे की समय साइकिल हुई पच्चीस से तीस साल। वहीं अगर हम ग्राफ्टेड नींबू के पौधे का चुनाव करते हैं तो इसकी उम्र बारह से पंद्रह सालों तक रहती है। इसलिए हमें बीजू नींबू के पौधे का ही चुनाव करना चाहिए, क्योंकि इसमें हमारा उत्पादन भी इंक्रीज होता है, इसके साथ ही हमारे पौधे की उम्र भी ज़्यादा होती है। लागत उत्पादन समय के बाद आते हैं हमारे चौथे पॉइंट आमदनी पर। एक एकड़ नींबू की खेती से कितनी आमदनी होती है?
नींबू का मंडी थोक भाव मिनिमम पंद्रह रुपए से मैक्सिमम तीस रुपए तक रहता है, इसलिए हम इसका एवरेज बीस रुपए केजी लेते हैं। हाँ, गर्मी के सीजन में नींबू का मंडी थोक भाव चालीस रुपए से सत्तर रुपए केजी तक भी मिलता है। हमारा चौथे साल उत्पादन हुआ था सत्ताईस क्विंटल, वह एक क्विंटल में सौ केजी रहता है और हमने एक केजी नींबू का मंडी थोक भाव बीस रुपए किलो लिया है। इस तरह हमारी चौथे साल एक एकड़ नींबू की खेती से आमदनी हुई चौपन हजार रुपये। पांचवें साल हमारा उत्पादन सत्ताईस क्विंटल हुआ था, तो पांचवें साल हमारी आमदनी हुई एक लाख चौपन हजार रुपये। इस तरह पांचवें साल से आने वाले पंद्रह से बीस सालों तक हर साल हमारी एक एकड़ नींबू की खेती से आमदनी होगी एक लाख चौपन हजार रुपये। भाइयों, नींबू का मंडी थोक भाव बीस रुपए से ज्यादा अक्सर किसान भाइयों को मिलता है। इसके साथ ही आपकी यह आमदनी तब होगी जब आप सतहत्तर क्विंटल हर साल नींबू को बेच पाएंगे। अब बड़े शहरों के आसपास रहने वाले किसान भाई तो इसे आसानी से बेच पाएंगे, लेकिन गांवों में रहने वाले किसान भाइयों को थोड़ी दिक्कत हो सकती है। लागत उत्पादन समय के बाद आते हैं हमारे पांचवें पॉइंट, प्रॉफिट कितना हुआ और प्रॉफिट परसेंटेज क्या रहा। प्रॉफिट निकालने के लिए हम सिंपल कुल आमदनी में से लागत को घटा देंगे तो जो हमें आंकड़ा मिलेगा वह हमारा प्रॉफिट रहेगा। हमारी चौथे साल आमदनी हुई चौपन हजार रुपये और चार सालों तक हमारी लागत आई उनसाठ हजार तीन सौ पचास रुपये। इस तरह चौथे साल भी हमारी लागत नहीं निकली और हमें पाँच हजार तीन सौ रुपये का नुकसान हुआ। पर वहीं पांचवें साल से हमारी आमदनी हुई एक लाख चौपन हजार रुपये और लागत आई सोलह हजार। हमारा प्रॉफिट हुआ एक लाख अड़तीस हजार रुपये और प्रॉफिट परसेंटेज रहा आठ सौ साठ परसेंट। हमारा पांचवें साल से आने वाले पंद्रह से बीस सालों तक हर साल प्रॉफिट रहेगा एक लाख अड़तीस हजार रुपये और प्रॉफिट परसेंटेज रहेगा आठ सौ साठ परसेंट, यानी कि हर साल आपका एक लाख अड़तीस हजार रुपये का मुनाफा रहेगा एक एकड़ नींबू की खेती से। इसके अलावा आप नींबू की खेती के साथ में इंटरक्रॉपिंग भी कर सकते हैं। खाली पड़ी जगह पर आप गेहूं, सोयाबीन और चने की इंटरक्रॉपिंग कर सकते हैं। इसके अलावा आप जो सब्जियां हैं उनकी भी इंटरक्रॉपिंग कर सकते हैं। जैसे आप संतरे की खेती में सोयाबीन, गेहूं और चने की इंटरक्रॉपिंग करते हैं, उसी तरह से आप नींबू की फसल में भी इंटरक्रॉपिंग कर सकते हैं। अगर आपको इस वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब अवश्य करें। अगर आपके इस वीडियो से जुड़े कोई भी सवाल है तो आप हमें कमेंट सेक्शन के माध्यम से पूछ सकते हैं। हम हमारे हर किसान भाई की कमेंट पढ़ते हैं और कोशिश करते हैं कि उन्हें उनके सवालों के जवाब मिल जाए। धन्यवाद किसान भाइयों। जय जवान जय किसान।